दियो जयकारा हो जाए।
तो वहाँ
किस ढंग की यात्रा आज यहाँ से आप चतुर्भुज नाथ मंदिर से प्रारंभ कर रहे हैं?
यहाँ ये मंदिर बहुत पुरानी मंदिर है, धरोहर मंदिर है। यहाँ से मैंने संकल्प लेके निकल रहा हूँ अयोध्या के लिए, जो 500 वर्षों के बाद अयोध्या में राम जन्मभूमि मैदान में वहाँ पे राम जी का मंदिर का स्थापना किया गया, जो हिंदू तत्व के लिए सबसे बड़ा उत्थान है। और सभी हिंदुओं भाइयों से कहता हूँ कि एक बार अयोध्या चले, मेरे साथ चले या अपने मन से चले, बाकी अयोध्या ज़रूर जाए।
क्या लगा आपके मन में कि जो आप पैदल यात्रा अयोध्या के लिए कर रहे हैं?
मेरी भावना में प्रभु राम जी के प्रति भावना हुआ कि पैदल चल के बहुत लोग तो गाड़ी और ट्रेन प्लेन सबसे जाते हैं, बाकी कठिनाइयों से झेलते हुए प्रभु राम जी का दर्शन मुझे करना है।
सुने हैं इससे पहले आप पैदल वैष्णो देवी तक भी गए हुए थे।
हाँ, पै, पैदल यहाँ से वैष्णो देवी में गोरखनाथ मंदिर, अयोध्या, शाहजहाँपुर, हनुमत धाम, शुक्रताल, महाभारत कुरुक्षेत्र मैदान, हरिद्वार होते हुए अम्बाला, जलंधर, ये सब होते हुए हम आपको जम्मू, माता वैष्णो देवी कटरा गया।
कब पहुंचिएगा अयोध्या?
मेरा टारगेट तो है 18 अक्टूबर का।
तो यह जो पूजा मोदी जी करेंगे वहाँ जो राम जन्मभूमि मंदिर जो बन रहा है उसका पूजा करेंगे, उसमें सम्मिलित भी होना है आपको कि उस
को कोशिश करेंगे, प्रभु राम जी की माया होगी तो जरूर सम्मिलित होंगे, नहीं तो तेईस या चौबीस को दर्शन हो पाएगा।
कैसा सहयोग मिल रहा है Muzaffarpur वासियों का?
Muzaffarpur वासियों का अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, क्या कि Muzaffarpur के ही तरफ से मैं Muzaffarpur का मैं प्रतिनिधि बन के जा रहा हूँ, सब भाइयों के आशीर्वाद से और गार्जियन के आशीर्वाद से।
यहाँ के बाद गरीब स्थान मंदिर भी जाना है?
हाँ, यहाँ से गरीब स्थान जाना है, उसके बाद आपको अंडीगुला में राम सीता जी का मंदिर है वहाँ जाना है, कल्याणी पे मंदिर है वहाँ जाना है, उसके बाद आपको मेरा मोती झील में मेरा माई स्थान मंदिर है वहाँ पूजा करना है, उसके बाद धर्मशाला पे जाना है, उसके बाद तब आपको नवयुवक समिति हुई श्रेयांश टावर होते हुए निकल जाना।
Muzaffarpur के सबसे चर्चित और पुराना मंदिर चतुर्भुज नाथ मंदिर से अभी आपको ये चुनरी और ये माला दे के सम्मानित के साथ यहाँ से विदा किया जा रहा है। कैसे इस मंदिर को जानते हैं और कितना इस मंदिर की विशेषता है इसके बारे में?
ये बहुत पुरानी मंदिर है। ये मैं लगभग मेरी जो उम्र है वह मैं लगभग पैंतीस वर्ष से इस मंदिर को इसी गली से इसी द्वार से जा रहा हूँ। भाई कुछ लोगों ने यहाँ के इस मंदिर पे ध्यान नहीं दिया, इसीलिए मुझे मनसा हुई कि नहीं, पहला ये Bihar का सबसे पुराना मंदिर है, Muzaffarpur का नहीं है, ये Bihar का पहले पुराना मंदिर है। इसको मेरी आर्थिक इच्छा हुई, मन से इच्छा हुआ कि मैं यहीं से संकल्प लेके निकलूं कि इस मंदिर का आने वाला भविष्य बहुत ही उज्जवल हो, सारे हिंदुओं भाई इसका तीर्थ स्थल बनाएं और इसकी मांग मैं Bihar सरकार से भी करूंगा।
क्या परिचय हुआ आपका?
मेरा नाम बबलू हुआ, मोती झील माई स्थान से मैं बिलोंग करता हूँ।
Crime sach khabar जो आपको दिखाता है सच का आईना।